चालीस लाख में प्लॉट मिलता है, ये हमें मिल रहा है पूरा ready to be H के घर with all development forty lakh रुपए फिक्स प्राइस नॉन निगोशिएबल जिसमें कि लाइट है, पानी है, रोड है। ये देखिए, ये पूरा हिल वाला एरिया हमारे प्लॉट से दिखाई देता है। चारों तरफ से कंपाउंडेड, वेल मेंटेन, हर एक जगह पे पानी के लिए कनेक्शन दे रखे हैं। तीन चार जगह पे पानी की टंकी बनाई है। सबसे अच्छा इस प्रॉपर्टी का एक एडवांटेज है कि व्यू बहुत प्यारा है और प्रॉपर्टी हमारी हाइट पे है। इस प्रॉपर्टी से लोकल का विलेज जो है सिर्फ 300 मीटर दूरी पे है। पाँच मिनट वॉकिंग डिस्टेंस में आप अपने पास वाले गांव में जाके ज़रूरतमंद की सभी चीज़ें खरीद सकते हैं। यह है टू बी एच के बंगलो। यहाँ पे प्लान था गजेबो का। ये अंडर कंस्ट्रक्शन दो कॉटेज निकल रहे थे जो कि रेंट आउट के पर्पज़ से बना रहे थे ये लोग, जहाँ पे बुकिंग हो सके, वीकेंड वाला क्राउड आए। क्योंकि ये जो प्लॉट है, ये जो प्रॉपर्टी है, ये हिल पे है, हाइट पे है और यहाँ से सराउंडिंग तीन चार किलोमीटर का व्यू दिखाई देता है। प्लांटेशन अच्छा कर रखा है। पानी का यहाँ पे बोरवेल है। बोरवेल से यहाँ हर एक पेड़ पौधों में पानी जाता है। वो प्रॉपर्टी को चारों तरफ से वॉल कंपाउंड से फेंसिंग कर रखा है। नीचे वाल, ऊपर तीन फुट वाल लेके उसके ऊपर जाली के कंपाउंड है। चीकू के पेड़ है, आम के पेड़ है और नीचे है ये रोड जो कि पीसीसी है। ये आपको एक अंदाज़ा आ जाएगा हाइट के वजह से कि हाइट कितनी ज़्यादा है, लेकिन ऊपर तक कार आती है, ऊपर तक आप अपना व्हीकल लेके आ सकते हैं। ये है पूरा प्रॉपर्टी। अभी हम एक एक करके देखते हैं। पाथवे बनाया है, पाथवे के दोनों तरफ पेड़ पौधे लगाए हैं जिससे कि एक डेवलपमेंट दिखाई दे। और हर एक जगह पे पीसीसी कर रखा है इन्होंने। और ये है कुछ अंडर कंस्ट्रक्शन ढांचा जो कि 80 परसेंट रेडी है, जिसमें चारों तरफ से पिलर बना है। ऊपर से इसे ये देख सकते हो, ऊपर से छत का भी काम हुआ है। सिर्फ यहाँ पे वाल, दीवार बनाना बाकी है। ये यहाँ पे एक टू बी एच के का इनका प्लान था।
इसमें भी आप वर्कआउट कर सकते हैं, इसे कंटिन्यू कर सकते हैं। यह है इसका एंड। काजू के पेड़ हैं और ये है वो हिल जहाँ से हम सराउंडिंग का एरिया आपको दिखाई दिखाई दे सकते हैं। ये देखिए, पूरा ग्रीनरी है। एक अच्छी खासी वेल डेवलप मेंटेन प्रॉपर्टी जो कि खोपोली पाली रोड पे मिलती है।